পড়ে যাওয়া যেভাবে ইয়া করতেছে।
माटीगारा थाने की पुलिस ने तीस दिनों बाद लूटा हुआ सोना किया बरामद, दो लोग गिरफ्तार। सिलीगुड़ी माटीगारा थाने की पुलिस ने तीस दिनों के बाद लूटा हुआ सोना बरामद करने के साथ ही दो लोगों को भी गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार दोनों आरोपी का नाम Ganesh Ghosh और Sahdev Roy है। जानकारी मिली है कि तीस अक्टूबर की सुबह माटीगारा थाना क्षेत्र से बेलडांगी इलाके की एक महिला सुबह साढ़े सात बजे मॉर्निंग वॉक पर निकली थी। उसी समय तुम्बाजोत में जोड़ा ब्रिज के पास दो युवक बाइक पर सवार होकर आए और महिला के गले से एक सोने का चेन छिनताई करके फरार हो गए। घटना के बाद माटीगारा थाने की पुलिस में लिखित शिकायत दर्ज करवाई गई। जांच के दौरान पुलिस सूत्रों और सी सी टी वी फुटेज की मदद से सत्ताईस अक्टूबर को दुर्गापुर इलाके के एक मंदिर के पास से इक्कीस वर्षीय Ganesh Ghosh और एक आरोपी को गिरफ्तार किया गया। कोर्ट में पेश कर पाँच दिन रिमांड पर लिया गया और उससे पूछताछ की गई, जिसमें उसने इस लूटकांड में शामिल Sahdev Roy उर्फ लटका के बारे में पुलिस को बताया। इसके बाद गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस को पता चला कि सहदेव छिनताए हुए सोने के चेन को जंक्शन इलाके में बेचने की कोशिश कर रहा है। इसके बाद पुलिस ने पत्ती कॉलोनी इलाके में छापेमारी कर Sahdev Roy उर्फ लटका को बीते कल गिरफ्तार कर लिया। आरोपी एन जे पी इलाके का निवासी है। पुलिस को उसके पास से दस ग्राम पिघला हुआ सोना बरामद हुआ है। आज आरोपी को सिलीगुड़ी महकुमा अदालत में पेश किया गया। पुलिस घटना की जांच कर रही है।
यति धेरै हेयरफल हुन्छ कि म त दिक्क भइसकेँ। बाथरुम त एन्टी हेयरफलको दोकान नै भइसक्यो अनि मेरो शिर एन्टी हेयर नै रह्यो। त्यसपछि मेरो फ्रेन्डले मलाई रेकमेन्ड गर्यो सोमानी वेलनेसबाट hair gummy packed with zinc and biotin for my hair. अब मेरो बाथरुम भयो एम्टी र हेयर हेल्दी। हेयर गमी उपलब्ध छ सोमानी वेलनेसमा, first floor, Somani building, New Market, Gangtok.
समयमा रोपेको बिरुवाले बेला बेला मलजल पाए एक दिन रुख भएर फलफुल दिन्छ। त्यसरी नै एसआइपीमा ससानो रकम लगाउनु गर्दै गरी ती रकमहरू भविष्यमा ठुलो रूप लिन सक्छ एवं तपाईले धनवान पनि बनाउन सक्छ। घर बनाउन, उच्च शिक्षा लिन, सुख साधन किन्न, सम्मानित रिटायरमेन्ट जीवन जिउन होसमा जोस मिलाई एसआइपीमा लगानी गरी भविष्य बनाउनुहोस्।
म्यूचुअल फंड निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन है। योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।